हेलो दोस्तों, आज बात करेंगे Bank of India bank versus SBI and State Bank of India bank, दोनों में से बेस्ट बैंक कौन सा है। अगर आप एक सेविंग bank account open करना चाहते हैं और अगर आपके नज़दीक में ये दो बैंक है और आप कंफ्यूज हैं कि आपको कौन से बैंक में अपना खाता खोलना चाहिए, तो आज मैं आपको बताने वाला हूं कि Bank of India versus State Bank of India दोनों बैंकों में से कौन सा बेस्ट बैंक है। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं ऑनलाइन अकाउंट ओपनिंग के बारे में। तो दोनों बैंकों में आप घर बैठे ऑनलाइन अकाउंट ओपनिंग कर पाएंगे, जिसके लिए आपको ब्रांच जाने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। SBI यानी स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में आपको ऑनलाइन खाता खोलने का ऑप्शन मिलता है और केवाईसी के लिए आपको वीडियो केवाईसी का ऑप्शन मिलता है, जिससे आप फुल केवाईसी कंप्लीट कर सकते हैं। बैंक ऑफ इंडिया बैंक में बात करें तो बैंक ऑफ इंडिया बैंक में पहले ऑनलाइन खाता खोलने का कोई भी ऑप्शन नहीं था, बट अभी ऑनलाइन खाता खोलने का ऑप्शन है। अभी आप बैंक ऑफ इंडिया बैंक में भी ऑनलाइन अकाउंट ओपन कर सकते हैं और साथ ही साथ आपको वीडियो केवाईसी का भी फैसिलिटी मिलता है। वीडियो कॉल के थ्रू अपना फुल केवाईसी कंप्लीट कर सकते हैं। State Bank of India bank में खाता खोलते हैं तो वो आपको zero balance account का फैसिलिटी मिलता है, बट आपको एक साल के बाद रेगुलर सेविंग अकाउंट में कन्वर्ट कर दिया जाएगा, जो कि नॉर्मल उसमें आपको पैसे मेंटेन करके रखने होंगे। वहीं पे बैंक वहीं पे बैंक ऑफ इंडिया बैंक में बात करें तो बैंक ऑफ इंडिया बैंक में zero balance account नहीं है, आपको पैसे मेंटेन करके रखने होंगे सिटी वाइज। जैसे कि मेट्रो सिटी से हैं तो उसमें आपको दो हज़ार रुपये मेंटेन करना होगा, सेमी अर्बन से हैं तो एक हज़ार मेंटेन करना होगा, और गांव देहात में अगर बैंक ऑफ इंडिया बैंक का ब्रांच है तो वहाँ पे आपको पाँच सौ रुपये मेंटेन करना होगा। दोनों बैंकों की ब्याज दर बात करें तो State Bank of India bank में आपको मिलता है 2.70% का अनुसार ब्याज दर, जो कि सालाना होता है, क्वार्टरली बेसिस पे आपके अकाउंट में क्रेडिट किया जाता है। वहीं पे बैंक ऑफ इंडिया बैंक में आपको बैंक ऑफ इंडिया बैंक में 2.90% का इंटरेस्ट रेट मिलता है, जो कि सालाना होता है, क्वार्टरली बेसिस पे आपके अकाउंट में क्रेडिट किया जाता है। क्वार्टरली मतलब हर तीन तीन मंथ में जो भी आप पैसे रखेंगे अपने अकाउंट में उसका जो भी इंटरेस्ट बनेगा वो सालाना बेसिस पे कैलकुलेट होगा, लेकिन हर एक तीन तीन मंथ में आपके अकाउंट में भेज दिया जाएगा। इन दोनों ही बैंकों में आप घर बैठे ऑनलाइन अकाउंट ओपन कर सकते हैं और इन बैंकों में आपको पासबुक, चेकबुक, डेबिट कार्ड का फैसिलिटी है दोनों बैंकों में, जो कि आपको पासबुक अगर आप चाहते हैं तो उसके लिए आपको रिक्वेस्ट करना होगा, अदरवाइज़ आपको डेबिट कार्ड बाय पोस्ट भी मिल जाता है अगर आप ऑनलाइन खाता खोलते हैं तो। दोस्तों बात करें अगर आप ऑनलाइन खाता खोल रहे हैं दोनों में से कोई भी बैंक में तो आपको कौन सा डेबिट कार्ड दिया जाएगा। तो सबसे पहले State Bank of India bank में अगर आप खाता खोल रहे हैं तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में काफ़ी सारे डेबिट कार्ड है, जैसे classic debit card, gold debit card, global debit card, platinum debit card, इस तरह का ढेर सारे डेबिट कार्ड है। तो अगर आपको क्लासिक डेबिट कार्ड मिलता है तो उसका इशूइंग चार्जेस नील होता है। वहीं पे गोल्ड डेबिट कार्ड मिलता है तो उसका चार्जेस होता है दो सौ पंचानवे रुपये, जो कि आप स्क्रीन पे भी देख सकते हैं। और अगर आपको प्लेटिनम डेबिट कार्ड मिलता है तो प्लेटिनम डेबिट कार्ड का चार्जेस है तीन सौ रुपये प्लस में एटीन परसेंट जी एस टी। वहीं पे एनुअल मेंटेनेंस चार्जेस की बात करें तो आपको जो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में डेबिट कार्ड दिया जाता है, अगर वो क्लासिक डेबिट कार्ड है तो उसका जो एनुअल मेंटेनेंस चार्जेस होगा वो एक सौ पच्चीस रुपये प्लस में जी एस टी होगा।
और साथ में अगर आपको कोई प्लेटिनम डेबिट कार्ड मिलता है तो उसका भी चार्जेस एक सौ पच्चीस रुपये प्लस में जीएसटी होगा, जो कि मैंने आपको लिंक दे दिया है नीचे डिस्क्रिप्शन में, आप जाके उस लिंक पे क्लिक करके सारे डेबिट कार्ड का चार्जेस आप देख सकते हैं स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का डेबिट कार्ड। वहीं पे दोस्तों अगर आप बैंक ऑफ इंडिया बैंक में खाता खोलते हैं तो बैंक ऑफ इंडिया बैंक के पास भी कई तरह के डेबिट कार्ड आपको देखने को मिलता है। Classic debit card, platinum debit card, RuPay select debit card, business debit card, इस तरह का डेबिट कार्ड आपको देखने को मिलता है। तो अगर आप बैंक ऑफ इंडिया बैंक का डेबिट कार्ड के लिए अगर आप इशू करवाते हैं तो उसमें जो आपका डेबिट कार्ड का चार्जेस होगा, इशुएंस चार्जेस, वो ढाई सौ रुपये होगा। बैंक ऑफ इंडिया बैंक का चाहे क्लासिक डेबिट कार्ड हो, प्लेटिनम डेबिट कार्ड हो, चाहे बिजनेस डेबिट कार्ड हो, इशुएंस चार्जेस है ढाई सौ रुपये प्लस में eighteen percent G S T, G S T मिला के दो सौ पंचानवे रुपये। बैंक ऑफ इंडिया बैंक का जो डेबिट कार्ड है उसका एनुअल चार्जेस जो मैंने आपको पहले बताया वो इशुएंस चार्जेस था, जब आप अप्लाई करेंगे तो वो आपसे लिया जाएगा और जब आप यूज़ करेंगे हर साल आपको जो है डेबिट कार्ड का एक मेंटेनेंस चार्जेस देना पड़ता है। वो अगर आप classic debit card, platinum debit card या फिर कोई और डेबिट कार्ड लेते हैं, तरह तरह का डेबिट कार्ड है, सबका आप देख सकते हैं चार्जेस स्क्रीन पे आपको दिख रहा होगा। लेकिन नॉर्मल आपको दो सौ पंचानवे रुपये आप कोई भी यूज़ करें अगर बैंक ऑफ इंडिया बैंक का डेबिट कार्ड, तो नॉर्मल जो बेसिक शुरुआत होता है वो वहाँ से आपको दो सौ पंचानवे रुपये का चार्जेस मिनिमम आपको हर साल देना पड़ेगा विद जीएसटी। विदाउट जीएसटी ढाई सौ रुपये है, जीएसटी मिला के दो सौ पंचानवे रुपये। ट्रांजैक्शन लिमिट की बात करें दोस्तों तो आपको रुपए प्लेटिनम का classic debit card, platinum debit card, अलग अलग जो जिस तरह का डेबिट कार्ड होता है उस तरह का ट्रांजैक्शन लिमिट आपको देखने को मिलता है डेली ट्रांजैक्शंस। तो ऑन एन एवरेज अगर आपको प्लेटिनम डेबिट कार्ड मिलता है तो उसमें आप डेली चालीस हज़ार रुपये तक ट्रांजैक्शन कर पाएंगे एटीएम मशीन से। वहीं पे अगर आपको क्लासिक डेबिट कार्ड मिलता है तो आपको डेली पच्चीस हज़ार रुपये का ट्रांजैक्शन मिल जाएगा, जो कि आप एटीएम से विड्रॉ कर पाएंगे। तो दोस्तों मैंने दोनों बैंकों के बारे में आपको डिटेल में बता दिया है। उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक करिए, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करके जाइए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।